आपने अपने बड़े बुज़ूर्गों से नखुनों की सफाई के लिए डार्ट तो जरूर खाई होगी असल में वो हमारी भलाई के लिए ही इक होती है आपको बता दे कि नखुनों की देखभाल बहुत सारी चीजों से जुड़ी होती है नखुनों से आपकी सेहत तक जुड़ी होती है इसलिए खास तोर पर देखभाल और सफाई बहुत जादा जरूरी है आपको मैं बताऊंगी कि आप अपने नखुनों और हाथों को कैसे स्वस्थ और सुन्दर रख सकते है लेकिन इससे पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ पूरी वीडियो देखेगा फिर वीडियो देखकर कॉमेंट भी कीजिएगा शेयर भी कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कीजिए नाखुनों को साफ रखने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप समय समय पर अपने हाथों को धोते रहें इससे ना केवल आप बैक्टीरियों से दूर रहेंगे बलकि आपके नाखुन हमीशा साफ और ताजे दिखेंगे बहतर प्रणिनाम के लिए गुन-गुने पानी के इस्तेमाल करें पर ध्यान रहें बहुत थंडा और बहुत गरम पानी आपकी स्किन को नुक्सान पहुचा सकता है आपका नाखुन और क्यूटीकल यानि की तवच्चा की बहरी परत आपके शरीर का बहुत ही नाजूक हिस्सा होता है रोज का तनाव और हातों से होने वाले सारी काम इन्हें प्रभावित करते हैं इसलिए नाखुनों में क्यूटीकल ओयल लगाना जरूरी है इससे नाखुनों का रूखापन दूर होता है तो अगर आपके पास ये ओयल नहीं है तो जल्दी लियाईए आप एक काम और कर सकते हैं आप हफते में दो वर सोने से पहले ग्लिसरिन का यूज कर सकते हैं इससे आपके नाखुन चमकदार हो जाएंगे बिना काटे और तेड़े मेडे नाखुन सामने वाली व्यक्ति पर बुरा प्रभाव डालते हैं इसलिए अपने नाखुनों को समय समय पर काटे और उन्हें सई आकार दे इन्हें आगे पीछे बार बार फाइल करने से ना केवल तो ये खराब होते हैं बलकि परते भी निकलती हैं ये नाखुनों को छिलने और तूटने का सबसे बड़ा कारण होता है आपके शरीर की तरह आपके हाथ भी लगातार काम करके ठक जाते हैं इसलिए महीने में एक बार मैनिक्योर जरूर करें नियमित रूप से मैनिक्योर करने से आपके हाथ और नाखुन साफ रहते हैं और आपकी जो डेट स्किन होती है वो भी हट जाती है नेल पेंट लगाने का सही तरीका भी अपनाई है नेल पेंट हर महीला को लगाना पसंद होता है ये वेकिन उससे पहले आपको बता दे नेल पोलिश लगाने से पहले उस पर एक कोट ट्राםस्पेरेंट नेल पेंट कर जरूर लगाएं इससे आपके नेल पोलिश अधिक समय तक तिका रहेगा अगर आपको रंगी नेल पोलिश लगाने का मन नहीं है तो आप पारदर्शी यानि कि ट्रांस्पेरेंट नेल पेंट भी लगा सकते हैं आपका खान पीन भी बताता है कि आपके नाखून कैसे हैं मजबूत नाखून और कोमल हातों के लिए आपके भोजन में प्रोटीन, विटामिन B, विटामिन E, फाइबर होना बहुत जरूरी है इसके लिए आप दही, उबलेंडे, ऐसे भोजन अपने खाने में शामिल कर सकते हैं चमक के पानी से आप नाखूनों की सफाई कर सकते हैं अगर आप अपने नाखूनों को चमकदार बनाना चाहते हैं तो गुलाब जल और ग्लिसरीन को मिला कर और उसमें हाइड्रोजन पैरोकसाइड मिला कर अपने नाखून बढ़ा सकते हैं अगर आप अपने नाखूनों पर लगाएंगे तो आपको बहुत आराम मिलेगा और आपके नाखून तेजी से बड़े होंगे तो ये थे कुछ टिप्स कैसे लगी आपको वीडियो बताने के लिए लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए और हाँ अपने दोस्ते के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा